दोस्तों, ये Hp gk के क्वेश्चंस आज PHARMACIST ALLOPATHY 894 पोस्ट कोड में देखने को मिले। अपकमिंग सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और अगर आपने इस एग्जाम को दिया है तो आप चेक कर सकते हैं आपके कौन से क्वेश्चंस सही हैं और कौन से गलत। बाकी कोई भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो व्हाट्सएप जरूर करना। Hp gk का कोर्स आप परचेज करना चाहते हो तो व्हाट्सएप करके पूरी जानकारी ले लेना। मटेरियल कोर्स चाहिए हो तो वो आप परचेज़ कर सकते हो और अगर आप वीडियो कोर्स परचेज़ करना चाहते हैं तो उसके बारे में भी आप जानकारी ले सकते हैं। हर एक क्वेश्चन को खुद अटैम्प्ट करिएगा, वीडियो को पॉज करके आपको ऐसा लगना चाहिए कि आप खुद अटैम्प्ट कर रहे हैं इन क्वेश्चंस को एग्जाम हॉल में बैठ के। पहला question, Pin Valley National Park is located at which place in Himachal Pradesh? दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में पाँच राष्ट्रीय उद्यान हैं और आप सभी को पता है पिन वैली नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है लाहौल स्पीति में। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा इसका। यह क्वेश्चन थोड़ा सा टफ था लेकिन आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। Which place of Himachal Pradesh has oldest skiing slopes? तो ये है कुफरी, शिमला। अगर पार्टिकुलर जगह ऑप्शंस में हो, जैसे यहाँ पे कुफरी दी गई थी तो इसको चूज़ करो, अदरवाइज आपको डिस्ट्रिक्ट चूज़ करने को आ सकता है तो शिमला आपको चूज़ करना पड़ेगा। और कुछ एक क्वेश्चंस होते हैं आप पूरी बुक ही पढ़ के क्यों ना चले जाएं, आप फंसोगे ऐसे क्वेश्चंस में। उन्हीं क्वेश्चंस में से ये भी था, in which year Bhagat Singh Thakur received the Parshuram award? तो ये परशुराम अवार्ड मिला है भगत सिंह ठाकुर को 1997 में, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा। याद रहे ये जो परशुराम पुरस्कार दिया जाता है हिमाचल में ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो क्वेश्चन ये भी आता है। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है books and author of Himachal Pradesh, तो इसको जरूर पढ़ के जाओ अगर आप अपकमिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो। कंट्री लाइफ यहाँ पे एक बुक है, इसको किसके द्वारा लिखा गया है? तो दोस्तों ये नोरा रिचर्ड्स के द्वारा लिखा गया है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। सीधा क्वेश्चन आता है कि धामी फायरिंग कब हुई थी, तो आप सभी को आंसर करना है सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई 1939। अब यहाँ पे क्वेश्चन घुमाया गया है, कई बार क्वेश्चन आता है धामी जो पर्टिकुलर प्रजामंडल था उसके लीडर कौन थे? भागमल सोठा आपको याद रखना होता है नाम। क्वेश्चन है whose arrest by the police on July sixteenth 1939 near Ghanati, Ghanati कहाँ पे है? Shimla. Led to the infamous Dhami firing tragedy. तो ये जो दोस्तों धामी गोलीकांड हुआ था 16 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस में, इसके पीछे अगर मैं बात करूं तो गिरफ्तारी थी किसकी? भागमल सोठा जी की। तो बी ऑप्शन सही होगा। दिलीप सिंह राणा जो हैं उस टाइम शासक हुआ करते थे धामी के, तो इन्होंने अरेस्ट करवाया था और काफ़ी भीड़ इकट्ठी हो गई थी इनके अरेस्ट को लेकर के, फिर गोलियां चलवा दी थी राणा ने और बाद में फिर काफ़ी पूरे इंडिया लेवल पर ये चीज़ें हमें देखने को मिली थी।
दोस्तों Hp gk का लेवल जो है इंक्रीज़ हो रहा है, Hpssc भी इंक्रीज़ कर रहा है HPPSC की तरह, शिमला बोर्ड की तरह। कारदांग मोनास्ट्री ये बेसिकली कहाँ पे है? लाहौल एंड स्पीति में, लेकिन पार्टिकुलर जगह पूछी गई है। यहाँ पे तीन ऐसे प्लेसेस हैं जो लाहौल स्पीति में ही हैं, कल्पा को छोड़ के। तो बेसिकली कारदांग मोनास्ट्री जो है ये केलांग में है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। ज़रूरी नहीं कि हर एग्जाम में टफ क्वेश्चंस ही आएंगे, इजी क्वेश्चंस भी आते हैं बच्चों वाले। जैसे ये है Renuka fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. Renuka Mela Himachal Pradesh के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये कहाँ पे? सिरमौर में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। जीजेड फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में? तो ये लाहौल स्पीति में सेलिब्रेट होता है। दोस्तों कभी भी ऐसे क्वेश्चंस आए जिनमें थोड़ा सा नाम अटपटा हो तो ज़्यादातर आप लाहौल स्पीति या फिर किन्नौर चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों पतिकरी हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है ये किस नदी के ऊपर बनाया जा रहा है? तो ये ब्यास नदी के ऊपर बनाया जा रहा है। और मैं आप सभी से क्वेश्चन पुट करूंगा, ये जो पट्टीकरी हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ये किस डिस्ट्रिक्ट में है, इसका आंसर बताइएगा ज़रा कमेंट करके। हिमाचल प्रदेश में जो चीज़ें सबसे पहली बार हुई हैं उनको ज़रूर याद रखो, जैसे फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन थे, फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे, फर्स्ट चीफ मिनिस्टर कौन थे, फर्स्ट गवर्नर कौन थे, फर्स्ट हिमाचल प्रदेश विधानसभा सेक्रेटरी कौन थे। तो इनका नाम है दोस्तों एनसी नंदी। एनसी जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एनसी मेहता की बात करूं, एनसी नंदी की बात करूं, ठीक है। एनसी नंदी हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम सचिव थे। और जब मैं फर्स्ट फीमेल विधानसभा सेक्रेटरी की बात करता हूं तो आप सभी को विद्या स्टोक्स याद रखना, ये क्वेश्चन बन सकता है अपकमिंग एग्जाम्स में। नेक्स्ट है चंबा डोमिनियन जो है इसकी स्थापना किसने करी थी? तो वैसे तो राजा मारू जो हैं इन्होंने दोस्तों चंबा डोमिनियन जो है इसकी स्थापना करी थी, लेकिन ऑप्शंस में ये होता ही नहीं है, मेरू वर्मन ही ऑप्शंस में होता है, तो आप इसको चूज़ करो। कभी भी आपको दोनों यहाँ पे मिल जाएं, मेरू वर्मन भी मिल जाए और राजा मारू भी, तो राजा मारू चूज़ करना। मेरू वर्मन थोड़े से उनके बाद सत्ता में आए थे, हालांकि इन ऑप्शंस के हिसाब से ये ऑप्शन सही होगा। दोस्तों हिमाचल के इतिहास में या फिर कांगड़ा की हिस्ट्री में जो महल मोरिया वाला बैटल है, गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा और महाराजा संसार चंद के बीच में काफ़ी फेमस है। Gorkha commander Amar Singh Thapa attacked the Kangra fort in which year? Gorkha commander Amar Singh Thapa ने कांगड़ा किले पर किस वर्ष आक्रमण किया? तो आप सभी को पता होगा ये बात है 1805 ईस्वी की। फिर जाके 1809 ईस्वी में ज्वालामुखी की संधि हुई थी महाराजा संसार चंद और महाराजा रणजीत सिंह के बीच में। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
ओल्ड नेम्स जरूर पूछे जाते हैं जो प्रिंसली स्टेट्स वगैरह रही हैं। The old name of Nalagarh was, तो ये काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं। नालागढ़ का पुराना नाम क्या था? हिंडूर, ए ऑप्शन। और हिंडूर जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। पार्वती वैली जो है, पार्वती घाटी हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में है? तो पार्वती घाटी आपको देखने को मिलती है कुल्लू में, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। कुल्लू को दोस्तों देव घाटी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी क्वेश्चन आता है, याद रखना। लेक्स पूछी जा रही हैं और ऐसी लेक्स पूछी जा रही हैं जो इतनी फेमस नहीं है, तो अपकमिंग एग्जाम्स के लिए थोड़ा सा तैयार होकर जाइएगा। बाडोसर एक लेक है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में है? तो ये शिमला में है, इसका सी ऑप्शन सही है। बाकी ये जो अभी अभी हमने डिस्कशन किया इन जीके क्वेश्चंस का, HP GK क्वेश्चंस का, ये TELEGRAM चैनल के ऊपर आपको इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। तो 95 HP STUDIES TELEGRAM channel का नाम है, इसको ज़रूर JOIN कर लेना। इन फ्यूचर ऐसे ही इंपॉर्टेंट पीडीएफ फाइल्स आपको मिलती रहेंगी। और बाकी कोई भी आपका डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, तो आप हमें व्हाट्सएप ज़रूर करिएगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।